किसान भाइयों, आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गेहूं की फसल में जब बालियां बाहर आ जाए उस टाइम पर पौधे को सबसे ज़्यादा किस तो पोषक तत्व की आवश्यकता पड़ती है, ऐसा कौन सा स्प्रे करें जिससे पौधा हरा भरा रहे, बाली के अंदर नीचे से लेकर ऊपर तक पूरे दाने भरें। कई बार किसान भाइयों हम देखते हैं कि गेहूं की बालियों के अंदर बीच में दाने भर जाते हैं, जो बीच का हिस्सा होता है उसमें अच्छे अच्छे मोटे मोटे दाने भर जाते हैं, लेकिन ऊपर और नीचे बालियां खाली रह जाती हैं। पूरी बाली में अच्छी तरह से दाने भरे, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इस टाइम पर बहुत से क्षेत्रों में एक और कॉमन प्रॉब्लम दिखाई देगी फंगस की। किसी साल आ जाती है लेकिन किसी साल नहीं आ पाती, जैसे कि yellow rust, अब ब्राउन रेस्ट है, इसे हम बीमारी आने से पहले किस तरह से रोक सकते हैं। इसके अलावा इस टाइम पर जो फ्लैग लीफ है इसकी इम्पोर्टेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। अगर यह एकदम स्वस्थ हरी भरी होगी आखिरी टाइम तक, उतना ही ज़्यादा यह भोजन बनाएगी और जितना ज़्यादा यह भोजन बनाएगी उतना ही बालियों तक पहुंचा पाएगी। जब हमारी फसल गाभा अवस्था में है उस टाइम पर npk 05234 के साथ बोरोन का स्प्रे कर सकते हैं। और जिन खेतों के अंदर बोरोन की कमी पाई जाती है उन खेतों के अंदर जो भी फसल हो पोलिनेशन यानी कि जो परागण अच्छे से नहीं हो पाता, उनके अंदर जो दाना बनने की प्रक्रिया है, कोई भी फल फूल बनने की जो प्रक्रिया है वह कम रह जाती है। अगर पौधा इस टाइम पर स्ट्रेस में आ जाता है, चाहे वह पानी की वजह से स्ट्रेस में आए या फिर प्रतिकूल मौसम की वजह से स्ट्रेस में आए, तो कहीं ना कहीं आपका उत्पादन कम हो जाएगा। कई सारे पॉइंट होते हैं दोस्तों उत्पादन बढ़ाने के, तो हमें एक एक पॉइंट पर बिल्कुल बारीकी से नज़र रखनी पड़ेगी, तभी हम उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों, अपने खेतों के अंदर लगातार सिंचाई जारी रखनी है, या आप अपने खेत के अनुसार या फिर अपनी मिट्टी के अनुसार आपको सिंचाई करनी है। बहुत से खेतों में हम देखते हैं कि तीन पानियों में भी काम चल जाता है, लेकिन कुछ खेत ऐसे होते हैं जिनके अंदर छः से सात सिंचाइयों की आवश्यकता पड़ती है। तो आप अपनी मिट्टी के अनुसार, जो आपकी मिट्टी है उसी के अनुसार आपको सिंचाई करनी है। जो दाने बन रहे हैं, दाना बनने की जो दूधी अवस्था इसके अंदर आएगी तो इसमें सबसे ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी पोटास की। तो देखिए पौधा है वह सूर्य का प्रकाश और नीचे ज़मीन से खनिज लवण लेकर भोजन बनाता है अपनी पत्तियों के माध्यम से। तो पोटास की इस टाइम पर जो आवश्यकता होती है वह बहुत ज़्यादा होती है। इस टाइम पर आपको यही ध्यान रखना कि अपनी फसल के अंदर पोटास की कमी न होने दें। आपको शुरुआत में जब अपने गेहूं की बुआई की थी उस टाइम पर अगर पोटास की पूरी मात्रा दी थी तो भी ठीक है किसान भाइयों, अगर उस टाइम पर पोटास नहीं दी, इस टाइम पर पोटास की पूर्ति कर सकते हैं, वो भी स्प्रे के माध्यम से। पोटास की पूर्ति के लिए हमें इस टाइम पर स्प्रे करनी होगी npk 0050 की, उसके अंदर 50% पोटास की पूर्ति पौधे को हो जाएगी। अगर आपकी फसल इस टाइम पर गाभा अवस्था में है तो अब आप इस टाइम पर npk 0050 की बजाय npk 05234 के साथ बोरोन मिलाकर 100 ग्राम प्रति एकड़ बोरोन मिलाकर प्रति एकड़ के हिसाब से एक किलो npk 05234 का गोल बनाकर प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर दीजिए। इसके अलावा आपको यह लग रहा है कि आपकी फसल में जो झंडा पत्ती है वह बीमार है या फिर इसके ऊपर जंग टाइप के धब्बे दिखाई दे रहे हैं, इसके अंदर आपको पीला रतुआ की बीमारी दिखाई दे रही है। अगर yellow rust आपकी फसल में एक बार आ गया तो गेहूं का उत्पादन है जो हम बोलते हैं कि 30 क्विंटल 32 क्विंटल प्रति एकड़ निकाल लेंगे, वहीं पर उन खेतों के अंदर जो गेहूं का उत्पादन है 10 से 12 कुंटल रह जाता है। और यह yellow rust की बीमारी इतनी तेज़ी से फैलती है। अगर आपको सुनाई दे कि अपने एरिया में जो yellow rust की बीमारी है वह स्टार्ट हो चुकी है, आपको उसी टाइम पर बगैर कोई देरी किए अपने खेतों के अंदर फंजीसाइड का स्प्रे कर देना चाहिए। किसान भाइयों, फंजीसाइड में आपको लेनी है प्रोपिकोनाजोल ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से, जो टिल्ट के नाम से आती है। इसके अलावा आप ले सकते हैं टेबुकोनाजोल प्लस ट्राइफ्लेक्स स्ट्रोबिन जो नेटिवा बायर के नाम से आती है, 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर सकते हैं। या फिर इसके अलावा एक अडामा कंपनी की कस्टोडिया के नाम से आती है, जिसके अंदर है टेबुकोनाजोल और अजोक्सिस्ट्रोबिन कॉम्बिनेशन पाया जाता है, उसका भी आप स्प्रे कर सकते हैं। 200 से 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से ये स्प्रे आप लोगों को उसी अवस्था में करना है जब आपको यह लगे कि हमारे खेत के अंदर yellow rust की बीमारी है, कहीं ना कहीं कहीं बीमारी आ सकती है या फिर दिखाई दे रही है। कुछ वैरायटियाँ होती हैं जिनके अंदर अक्सर यह आ जाती है, उनके अंदर आप बीमारी आने से पहले भी इसका स्प्रे कर सकते हैं।
दोस्त।
तो इस टाइम पर आप लोगों को यह सभी काम कर लेना है। निश्चित तौर पर आपको जो गेहूं का जो उत्पादन है अब की बार ज़रूर बढ़ेगा। हमारी बताई गई जानकारी अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे किसान भाइयों के साथ शेयर ज़रूर करें।